अब देख सकते हैं यहां जो है एक पेड़ लटका हुआ है उसी पेड़ को यहां पे जो है आपने वाला है कुछ लोग यहां जो है घर के एकदम सामने में है और यह अगर अपने आप गीर जाता तो यह सीधे घर में दिल जाता है इसलिए इस पेड़ को जो है अभी आठना पढ़ रहा है और इसी वक्ट एक नड़का जो है लेकर नुब लेकर तो पार होगा था जब कि इस गाच को आधा कार्ट दिया था यह जिए नहीं वाला था इसलिए यहां पे किसी कोई पार नहीं होने दिया जा रहा तो यहां पर और यहां पर दूसरा रसी से इस डाली को काट रहा है वही डाली को दूसरा रसी से बांध के फिर दूसरा पेड़ में उसको बांध दिया थाकि जब पेड़ गीरे तो वह घर तरप ना गिर के इन दोनों के और आता सके और जक्ली भी बच सके तो देखते हैं कि क्या होता है जो रस और उसे ओपने लड़का देख सकते हैं आप पेड़ के अपर में चड़ा हुआ है कि भड़ी से बार बार जो है उसको नीचे गिराने के कोसिसमें लगा हुआ है तभी से वो लड़का काट रहा है मगर अभी तक नहीं हो पाया है इसे चले हैं कि और इदर में दो चैने हैं और उधर से तिन चाहर लोग उसको देख़ रहे हैं एक गेरेगा क्योंकि और उधर से झो है और लड़का सब को आने जाने नहीं दिया जारा है क्योंकि यह डाले ढ़दिया गबी-बिई गिर सकता है किसी की पेड जो है तुकने की आवाज आ रहा है पेड टुणी का वाजा रहा है दिये गिरने ही वाला है दिखते हैं अब तक दिखता है तर गाइस देसकते हैं तो पेड जो है आखिर कार नीचे आही गीरा है और फानली गाइस आप जख सकते हैं तेर जो है कट के नीचे आगी रहा है और लोग बहुत खुश है कि समय कोई ब्याद में नहीं आया इस तरफ या फिर इस राष्टे से कोई पाल नहीं हो रहा था परना कुछ भी हाथसा हो सकता था या होने का बहुत जादा चांस था फानली ये गाज जो है पार दिया गया है और लड़काचे उपर में वो नीचे उतर रहा है है प्रोड़ में वीर उन्ड प्रोड़कर से में रहा है लुछ कर दो नहीं है ईया चाहीं है रहीं है जार दो उन्डे में वाल से कर दों कर दों